आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
So guys, question हमें गिवन है ethyl alcohol vapours when passed over alumina at 573 Kelvin the product obtained is, और ऑप्शन गिवन है ethylene, ethanol, methyl ethyl ether and D option given है डाई इथाइल ईथर। तो चलिए गाइस सॉल्यूशन फाइंड करते हैं इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का। तो हमें बात की गई है Ethyl Alcohol vapours यानी कि C H three C H two O H, ये क्या है हमारे पास Ethyl Alcohol. इसकी ट्रीटमेंट की गई है यानी कि इस Ethyl Alcohol vapours को पास किया गया है alumina यानी कि ए एल टू ओ थ्री और टेम्परेचर क्या रखा गया है 573 केल्विन। तो इसको क्या कहते हैं alumina. तो ये हमारा रिएक्शन कंडीशन है, alumina के साथ ट्रीटमेंट की गई है Ethyl Alcohol की और हमसे पूछा गया है प्रोडक्ट क्या मिल रहा होगा। तो गाइस जो प्रोडक्ट मिल रहा होगा वो हमें मिल रहा होगा इथीन मिल रही होगी, C H two double bond C H two, ethene मिल रही होगी इस रिएक्शन में। और ऐसा क्यों मैंने कहा है, इसका इथीन कह सकते हैं या इसका कॉमन नेम जो होगा इथाइलिन भी कह सकते हैं इसको, इथाइलिन। तो ये प्रोडक्ट हमें मिल रहा होगा। अब मैंने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि ए एल टू ओ थ्री जो है, एक ए एल टू ओ थ्री की बात की जाए तो ए एल टू ओ थ्री एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है एट 573 केल्विन, यानी कि 573 केल्विन पर ए एल टू ओ थ्री जो है एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। डिहाइड्रेटिंग एजेंट क्या होते हैं? डिहाइड्रेटिंग एजेंट बेसिकली नाम से सजेस्ट करते हैं, डी मतलब निकालना, हाइड्रेटिंग मतलब वाटर को, यानी कि रिमूवल ऑफ वाटर होता है यहाँ पर, रिमूवल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल करवाता है ये पर्टिकुलर ए एल टू ओ थ्री। तो कैसे करवाता है वो देख लेते हैं। सबसे पहले C H three C H, अगर बात करें यहाँ पर हाइड्रोजन्स को मैं ऐसे लिख देता हूँ ताकि इजी हो जाए अंडरस्टैंड करना। तो C H three C H two O H ये हमारा Ethyl Alcohol हो जाएगा। अब इसके बात की जाए ए एल टू ओ थ्री एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, तो डिहाइड्रेशन करवाएगा, एक वाटर मॉलिक्यूल का रिमूवल करवाएगा, और वो किस प्रकार से करवाएगा, तो यहाँ से ओ एच का बॉन्ड का रिमूवल होगा और इस कार्बन यानी कि अल्फा कार्बन, अगर मैं इस कार्बन की बात करूँ तो ये हमारी जीरो पोजीशन हो जाएगी और ये हमारी हो जाएगी अल्फा कार्बन। तो इस कार्बन से, अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन का रिमूवल होगा, हाइड्रोजन का रिमूवल होने के बाद जो बनेगा प्रोडक्ट वो मिल रहा होगा एक अल्कीन, यानी कि इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में एक डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन हो रही होगी। तो एक बार देख लेते हैं कैसे पिक्चर बन रही होगी ये। सी सी एच सी, यहाँ पर एच और यहाँ पर एच और ये ओ एच, तो ये बॉन्ड की ब्रेकेज हो रही होगी और यहाँ से ये बॉन्ड की ब्रेकेज, यानी इन तीनों बॉन्ड की किसी भी ब्रेकेज हो रही होगी। तो फाइनल प्रोडक्ट जो मिल रहा होगा यहाँ पर एक डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन होती हुई दिख जाएगी। तो जो प्रोडक्ट मिल रहा होगा हमें, जो प्रोडक्ट मिल रहा होगा वो हमें कुछ इस प्रकार से C H H double bond C, यहाँ पर भी एच और यहाँ पर भी एच, तो ये हमारा इथाइलिन बन जाता है, यानी कि C H two double bond C H two ethylene.
ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमारे पता है कि Al2O3 जो है एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम होता है वाटर मॉलिक्यूल को रिमूव करना फ्रॉम ALCOHOL, और ALCOHOL से जब वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होता है तो हमें मिलते हैं अल्कीन, और इस पर्टिकुलर कंपाउंड को हम कहते हैं इथीन, इथाइलिन। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो ए इथाइलिन जो होगा सही आंसर होगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। So thank you guys.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।